नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं sumanjaiswal एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज का ये वीडियो हमारा genital herpes के पेशेंट्स के लिए उपयोगी हो सकता है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं genital herpes के पेशेंट्स की मदद करने की कोशिश करूंगी, जो अक्सर मुझसे कमेंट सेक्शन में मेडिसिन्स या वैक्सीनेशन से जुड़ी जानकारियां मांगते रहते हैं। तो ये वीडियो आप देखिए, शायद ये वीडियो कहीं आपको थोड़ा सा भी हेल्प कर पाए तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी। तो आज हम बात करने वाले हैं EZOVIR के बारे में। देखिए, मेरा उद्देश्य होता है कि मैं आप तक जानकारी पहुंचाऊं, उसके आगे उस जानकारी को आप कैसे इम्प्लीमेंट करने वाले हैं ये आपका काम है। तो जानकारी दे रही हूँ, आप इस जानकारी को लीजिए और स्टेप फॉरवर्ड करिए, अपनी समस्या को कैसे निपटना है इस चीज़ पर आप ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EZOVIR के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले तो बता दूं, EZOVIR ये जो टैबलेट के फॉर्म में आती है, तो टैबलेट जो होती है इसकी, ये 125 मिलीग्राम, 250 मिलीग्राम और 500 मिलीग्राम के फॉर्म में आती है, ठीक है। अलग-अलग इसके डोजेज पैटर्न है, वो मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले इससे जुड़ी कुछ खास जानकारी तो होनी ही चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले बताऊं आपको कि ये इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट होता है, भाई EZOVIR है तो इसका कोई मेन इंग्रेडिएंट होगा, तो इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है famciclovir, ठीक है। मेन इंग्रेडिएंट famciclovir है। famciclovir के साथ साथ इसमें कुछ इनएक्टिव इंग्रेडिएंट्स भी होते हैं, जैसे कि microcrystalline cellulose, cross povidone, silicon dioxide, copovidone, sodium stearyl fumarate, ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं, ठीक है। और जो मैंने आपको बताया कि टैबलेट के फॉर्म में ये आती है। तो देखिए, ये मैंने आपको कॉम्पोजिशन क्यों बताया। देखिए, कुछ लोगों को कॉम्पोजिशन से एलर्जी होती है, जैसे कि अब इसमें famciclovir है तो कुछ लोगों को उससे एलर्जी हो सकती है, तो जिनको इनसे एलर्जी है वो इस मेडिसिन को नहीं ले सकते हैं, ठीक। लेकिन जिनको एलर्जी नहीं है वो ज़रूर ले सकते हैं। तो famciclovir इसका मेन इंग्रेडिएंट है। अब देखिए, ये किस क्लास की ड्रग है भाई, herpes सिम्प्लेक्स ये वायरस है, तो ये दवा भी antiviral क्लास की ड्रग है, जो कि HSV1 और HSV2 यानी कि herpes सिम्प्लेक्स वायरस 1 और herpes simplex virus type 2 जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है, दोनों के इलाज में उपयोगी है। देखिए, herpes सिम्प्लेक्स वायरस से जुड़ी मैंने वीडियोस बनाए हैं जिनका लिंक मैं आपसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। और ना केवल genital herpes बल्कि बहुत सारे sexually transmitted disease के ऊपर मैंने एक प्लेलिस्ट लिंक बना मैं आपसे शेयर कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसकी जानकारी वहाँ से ले सकते हैं।
अब देखिए, ये दवा सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये दवा क्योर नहीं करती है, ठीक है, मतलब बीमारी को जड़ से ख़त्म नहीं कर देगी। सिर्फ ये क्या करेगी कि जो symptoms आ रहे हैं बार बार herpes की वजह से, जो आउटब्रेक्स हो रहे हैं, यानी जो दाने आ रहे हैं पेशेंट को, उनसे और उन दानों की वजह से जो होने वाली कॉम्प्लिकेशंस हैं उनको कम करने में ये दवा बहुत उपयोगी है। देखिए, ये दवा क्या करेगी, symptoms को कम कर देगी और साथ ही साथ जैसे अगर किसी पेशेंट को बहुत जल्दी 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 आउटब्रेक्स हो रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी दाने आ रहे हैं, तो वो ड्यूरेशन कम हो जाएगा, उनको जल्दी जल्दी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर वो इस दवा को सही ढंग और सही तरीके से लेंगे तो, ठीक है। अब देखिए, ये 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को ये दवा नहीं देनी है, ठीक है। अगर कोई पेशेंट 12 वर्ष से कम का है तो उन्हें ये दवा नहीं देनी है। दोस्तों, उम्मीद कर रही हूँ कि वीडियो आपको समझ में आ रही होगी। आ रही है तो लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए, symptoms ऑफ एलर्जी मैं बताने वाली हूँ, मतलब कि अगर आपको इस medicine से एलर्जी है तो आपकी शरीर क्या लक्षण देने वाली है। देखिए, सबसे पहले तो सांस लेने में तकलीफ़ होगी, ठीक है, और साथ ही साथ क्या होगी, चेहरे पे स्वेलिंग आएगी, होठों पर स्वेलिंग आएगी, जीभ में हो सकता है स्वेलिंग आ जाए, रैशेज हो सकते हैं, ईचिंग, स्किन पर ईचिंग हो सकती है, रैशेज हो सकते हैं, ठीक है, हाइव्स यानी कि थोड़े थोड़े उभार टाइप से, जिसको चकत्ते आप हिंदी में कहते हैं, वो हो सकता है। तो ये सारी symptoms अगर आ रहे हैं ना तो इसका मतलब है कि हो सकता है आपको दवा से एलर्जी है, तो उस स्थिति में आपको दवा रोक के तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना है। अब आगे बढ़ें, देखिए, अगर पेशेंट को किडनी से संबंधित या लीवर से संबंधित कोई भी समस्या है तो वो ज़रूर डॉक्टर के पास जाएं और बिना डॉक्टर की सलाह के इस medicine का उपयोग ना करें। अब लीवर की यहाँ बात आ ही गई है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि मैंने लीव 52 जो लीवर के लिए बहुत उपयोगी दवा है उसको भी एक वीडियो बना के रखा है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में share कर रही हूँ, आप वहाँ से उस medicine की पूरी जानकारी ले सकते हैं। अब देखिए, कुछ हैं, अगर कोई प्रेग्नेंट है या ब्रेस्ट फीड करा रही हैं, अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं या प्रेग्नेंट हैं, तो उस कंडीशन में उन्हें ये दवा नहीं लेनी है, ठीक है। और अगर दवा लेते लेते प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है तो आपको डॉक्टर से सलाह और मशवरा कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ें, अब मैं बात करूंगी इंटरैक्शन की। तो कुछ मेडिसिन्स ऐसी होती हैं ना कि दो लोग एक कमरे में नहीं रह सकते हैं, मतलब कि कुछ medicine ऐसी होती हैं जिन्हें इस EZOVIR के संग नहीं दिया जा सकता। अब कौन सी medicine है, आइए वो देख लेते हैं। अगर कोई पेशेंट को पहले ही प्रोबेनेसिड दी जा रही है, प्रोबेनेसिड क्या है, ये गठिया गाउट को ठीक करने के लिए, गाउट एक बीमारी होती है जिसमें क्या होता है, जॉइंट्स में, जोड़ों में स्वेलिंग आ जाती है। क्यों? यूरिक एसिड के डिपोजिशन की वजह से। तो अगर किसी मरीज को गाउट की समस्या है और उसे प्रोबेनेसिड दी जा रही है तो उन्हें ये medicine नहीं लेनी है EZOVIR. अगली बात करें, अगर कोई पेशेंट है वो रेलॉक्सीफेन ले रहे हैं, रेलॉक्सीफेन जो है ये medicine ऑस्टियोपोरोसिस के सम, समय में दी जाती है। ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है कि हड्डियां बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, इतनी कमज़ोर कि वो आसानी से बिस्किट जैसे टूट सकती हैं। तो ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या में यूज़ की जाती है रेलॉक्सीफेन। तो अगर कोई मरीज़ इन दवाओं को ले रहा है तो उन्हें इस दवा से थोड़ा सा सोच समझ के आगे बढ़ना है। अब देखिए अगला सवाल जो अक्सर होता है, खाने से पहले लेंगे कि बाद में। देखिए इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगी, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है 10 DIRECTION NEWS के नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ। इस बार आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी लिंक्स मिलेंगी, आपके काम की हैं, ये भी एक काम की लिंक हो सकती है। प्लीज़ आप हमारे दूसरे चैनल को भी ज़रूर विजिट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें वहाँ भी सपोर्ट कीजिएगा। तो देखिए खाने के संग ले सकते हैं कि खाने के बाद, जैसा आपका मन हो आप वैसा कीजिए, लेकिन रोज़ाना एक ही समय पे लें तो ज़्यादा बेहतर। कंसिस्टेंसी नाम की एक चीज़, यानी कि जिस समय पे आज ले रहे हैं उसी समय पे कल लीजिए, अगले दिन लीजिए, तो इस तरह से आपको दवा खानी है। अब देखिए, अब देखिए मैं अगला बात बताऊंगी कि दवा लेनी एग्जैक्टली कैसे है। तो जैसे ही आपको पहला सिम्टम दिख गया, आपको एक दाने दिखे, क्योंकि herpes के दाने जो होते हैं वो फेजेस में होते हैं, जिसका जो जानकारी आपको मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक शेयर कर रही हूँ वहाँ से आपको मिल जाएगी। तो जैसे छोटे दाने हुए, फिर बड़े, फिर वो फूटे, उनमें से पानी निकला, दो से चार, चार से आठ, ऐसे होते हैं। तो देखिए अगर पहला ही symptoms आपको दिख गया है तो symptoms आने के छः घंटे के अंदर अंदर, अब इसमें देखिए डिफरेंट डिफरेंट डोजेज अवेलेबल हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट डोजेज अवेलेबल है तो हर डोज को आप ऐसा थोड़ी करेंगे कि पाँच सौ एम जी दिन में चार बार खाएंगे, नहीं ना, ओवरडोज हो सकता है, टॉक्सिसिटी हो सकती है। तो इस स्थिति में देखिए अगर पाँच सौ एम जी की एक टैबलेट ले रहे हैं तो एक दिन आप खा लीजिए दिन में दो बार, ठीक है, twice daily for one day. फिर उसके बाद अगर ढाई सौ एम जी की टैबलेट आप ले रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है कि एक टैबलेट ढाई सौ एम जी की हर बारह घंटे पे लेनी है और इसके लगभग कितने लेने हैं, तीन डोजेस लेने, मतलब कि ढाई सौ एम जी की आप टैबलेट पहले दिन दिन में दो बार खा लें। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, अगले तीन दिन तक आपको ये टैबलेट हर दिन बारह घंटे पर एक एक ठो खा लेनी है, ठीक है। जैसे मतलब आज मैंने दो खाई, अब कल परसों आगे की तीन डोजेस तक मैं एक एक टैबलेट खा लूँगी। फिर अगला मैं बताऊंगी एक सौ पच्चीस एम जी भी आता है इसका, तो एक सौ पच्चीस एम जी का क्या करना है आपको कि एक टैबलेट 125 एम जी की एक टैबलेट आपको पाँच दिन तक बारह बारह घंटों के अंतराल पे खानी है। मतलब अगर आज सुबह आठ बजे खाया तो अगला बारह घंटा कब होगा, उस हिसाब से जोड़ के आपको टैबलेट खानी है हर बारह घंटों पर। अब देखिए मैंने आपको ये बता दिया, लेकिन अगर आप डोज लेने जा रहे हैं तो देखिए बारह घंटे की मैंने हर जगह बात की, कहीं पे मैंने छः घंटे की बात नहीं की, क्योंकि आपको ये जो डोज लेनी है वो इस बात का ध्यान रख के लेना है कि आप छः घंटे के अंतर पे ही डोजिंग लें, नहीं तो ओवरडोज और टॉक्सिसिटी की समस्या हो सकती है। इसीलिए मैंने बारह घंटे पर आपको कहा। अब देखिए साइड इफ़ेक्ट्स, देखिए हर दवा के साइड इफ़ेक्ट्स हैं भाई। अभी कुछ साइड इफ़ेक्ट्स पे चलने से पहले बातें कर लेते हैं कि क्या इस दवा को लेके ड्राइविंग कर सकते हैं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि इस दवा का एक साइड इफ़ेक्ट आएगा डिजीनेस, ठीक है। तो उस स्थिति में ड्राइविंग या कोई भी ऐसा काम जिसमें कंसंट्रेशन की ज़रूरत है वो नहीं कर सकते हैं। मैंने herpes से बचने के लिए बहुत सारे उपाय भी बताए हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, आप वहाँ से देख के जान सकते हैं। अब देखिए जैसे loose clothing, safe sex practice करना, कपड़े हल्के पहनना, ये सारी चीज़ें कुछ कुछ छोटी छोटी बातें हैं। अब देखिए, हाँ एक इम्पॉर्टेंट बात कि EZOVIR आप ले रहे हैं, ये इस बात की गारंटी नहीं है कि अगले पेशेंट से, या अगर कोई पेशेंट है वो EZOVIR ले रहा है तो इस बात की बिल्कुल गारंटी नहीं है कि उससे उसके पार्टनर को herpes नहीं होगा, ठीक है। ये आपके सिर्फ आपके symptoms को कम करता है, लेकिन जो ट्रांसमिशन की पावर है उसको कम नहीं करता है, ट्रांसमिट हो सकती है ये बीमारी, ठीक है। अब देखिए साइड इफ़ेक्ट्स की बात करूं तो सिर दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकता है, उल्टी जैसा यानी जी मचलाना या फिर उल्टी भी हो सकती है। थोड़े और आगे बढ़ें तो सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स की तरफ बढ़ेंगे तो क्या होगा, जैसे कि अगर ओवरडोज हो रही है बातें तो एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द हो सकता है, पेट खराब हो सकता है, ईचिंग हो सकती है, और पेशेंट को और एक्सट्रीम लेवल पे अगर हो रहा है प्रॉब्लम तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा नींद में रहेंगे वो, साथ ही साथ उनके जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाएगा, आँखों में, और चेहरा पूरा क्या होने लगेगा, पीला पड़ने लगेगा, और साथ ही साथ क्या होगा, चेहरे पे स्वेलिंग आने लगेगी, पैचेस पड़ने लगेंगे स्किन पर, जिसको अर्टिकेरिया कहते हैं, स्किन पर पैचेस पड़ने लगेंगे। और ये पैचेस क्यों पड़ रहे हैं? क्योंकि प्लेटलेट्स की कमी होना शुरू हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये मेरा आज का पूरा वीडियो था EZOVIR के ऊपर। उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आप तक मैं जैसा पहुँचाना चाह रही थी पहुँची होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो share कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you very much.